हमने जब सरकार बनाई सरकार बनाने के बाद ही इस बात पर ध्यान दिया कि हमारे अपने भोगलिक द्रश्टी से दूसरे भारत के सबसे बड़े राज्जी के रूप में मद्वदेश का अपना एक एरिया है लेकिन इसमें कुछ कठनाई या भी समय के साथ हुई है जब जिल संभाग बड़े छोटे हो गए ऐसे कई संगती पूर्ण व्यवस्ता के लिए हमने परिशीमन आयोग एक नया बनाया है इस परिशीमन आयोग के माध्यम से नजदीक के स्थान को नजदीक के जिले से जड़वा करके जनता की बहतरी के लिए जो अच्छा हो सकता वो जरूर करना है तो संभाग जिले इनका एक बर पुनर परिक्षण करना है इसमें मैंने एक आयोग बनाया है आयोग के सदस एसी एस लेवल के रिटायट सिरी मनोश रिवास्तों जी को मैंने जवाबदारी दिये ऐसे कई बड़े जिले अभी हमारे हैं जैसे सागर ये हमारा इनके अंदर के जो अंदर के कठनाईया है जैसे बीना रिफाइनावी बन गई तो बड़ा एक स्थान हो गया तो आगे आने वाले समय में युक्ति-युक्त करन के माद्यम से ऐसे कई नेड़े अंदर करके इस बारे में विचार किया जाएगा इस आयोग के माद्यम से उम् मेरी अपनी और से ऐसे सारे सुझाव जिनको लगता है कि हमारे इस चेत्र को जोड़ना चाहिए छोड़ना चाहिए यह स्रीवास्तो जी रिटारेड हमके पास जरूर पहुंचाएं और वो अपने जिले-जिलों में ये काम का अभियान प्रारम कर रहे हैं मेरी अपनी और स से प्रदेश की बहतरी के लिए जो जो हो सकता है हमारी सरकार लगातार जैसरी प्रदान मंत्री स्रीमा नरिंद मदीजी के नेतरत में काम करती रहेगी और उसी के प्रदेश की जनता की बहतरी के लिए मिलेंगे इसी उम्मीद के साथ जैसरी